नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। 23 नवंबर 2022 का राशिफल लेकर मैं आपके समक्ष हूँ। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। सूर्योदय होगा छह बजकर अड़तालीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा पाँच बजकर चौबीस मिनट पर। तिथि है कृष्ण पक्ष, नक्षत्र है विशाखा, योग शोभन, वार बुधवार, अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं, राहु काल बारह बजकर छह मिनट पीएम से लेकर एक बजकर छब्बीस मिनट पीएम तक। बात करेंगे आपके आने वाले कल की। मेष राशि, वाहन चलाते समय, सड़क पर चलते समय ठीक से चलिएगा। धन का निवेश सोच समझ कर करिएगा। अनावश्यक तनाव रह सकता है। अनावश्यक वाद विवाद से बचे। किसी अशुभ समाचार के मिलने से निराशा हो सकती है। प्रेम संबंध में आज का दिन सामान्य रहेगा। Business में कोई नई डील हो सकती है। वह बुद्धि बहुत व्यवसायिक होगी, बहुत तेज दिमाग से आप आगे बढ़ेंगे। राजनीतिक लोगों से संबंध अच्छे बनेंगे और स्वास्थ्य ठीक रहेगा। भगवान शिव की उपासना कर सकते हैं। वृषभ राशि, आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। आपको निश्चित रूप से एक दूसरे का साथ मिलेगा। आप थोड़ा सा रोमांटिक मूड में भी हो सकते हैं। व्यापारियों को नया व्यापार मिलने वाला है। आपके जमा धन का आपको कुछ अच्छा ब्याज मिल सकता है। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। खाने पीने के मामले में कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी और साथ ही साथ महिलाओं के साथ आप अच्छा व्यवहार रखें। मीडिया या IT field से आपके संबंध आज जुड़ सकते हैं। किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं। विवाह अगर नहीं हुआ है तो आपका विवाह हो सकता है। विवाह में आ रही बाधाएँ दूर हो जाएंगी। हेल्थ ठीक रहेगी। मिथुन राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका मन अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। पारिवारिक और सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारियों का व्यापार बढ़ेगा। किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। खेल कूद में अच्छा प्रदर्शन रहेगा। धन आगमन से मन प्रसन्न होगा। धार्मिक यात्राएं हो सकती है। लव लाइफ अच्छी रहेगी। सफेद और नीला रंग आज आपके लिए फलदायी रहेगा। हेल्थ प्रॉब्लम से बचने के लिए अपने खान पान का ध्यान रखें और राजनीति में सफलता मिलेगी। कर्क कर्क राशि, आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका मन प्रसन्न और उत्साह से भरा रहेगा। पारिवारिक और सामाजिक उत्सव में भाग लेंगे। व्यापारी लोग व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से किसी लंबी यात्रा पर जा सकते हैं। खेल कूद में आपका अच्छा प्रदर्शन रहेगा। किसी शुभ समाचार के मिलने से आपका मन अच्छा हो जाएगा। ससुराल में कोई अच्छा काम हो सकता है। जो भी शादीशुदा लोग हैं उनको ससुराल से बुलावा आ सकता है। मीन और धनु राशि के जातक आपके कार्यों में मदद कर सकते हैं। जो लोग शुगर से परेशान हैं वो लोग थोड़ा सावधान रहें और आज अच्छा दिन है, अच्छे से बीत जाएगा।
आज का दिन तनाव और समस्याओं से मुक्ति पा लेने का होगा। आप आनंदित रहेंगे। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक उत्सव में भाग लेंगे। कोई नया वाहन इत्यादि आप खरीद सकते हैं। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। जमा पूंजी बढ़ने का दिन है। सफलता का नया मार्ग खुलेगा। नई योजनाएँ बनेंगी। लव लाइफ अच्छी रहेगी। आज आपकी आमदनी के नए रास्ते खुल सकते हैं। गाय को की सेवा करें, बहुत अच्छा रहेगा। भगवान विष्णु की आराधना करें। कन्या राशि। जब थकान और आलस के शिकार होंगे, आपके द्वारा लिया गया हर एक कठिन निर्णय आपसे कठिन मेहनत कराएगा। धन कठिन मेहनत से प्राप्त होगा। संतान की ओर से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी अपने उद्देश्य में सफल रहेंगे। आर्थिक दिशा में चल रहा प्रयास प्रयास सार्थक रहेगा। किसी शिक्षा के क्षेत्र में जो लोग जुड़े हैं उनके लिए अच्छा रहेगा। किसी परीक्षा कंपटीशन में सफलता पाकर आपको खुशी का एहसास होगा। आपकी मनोकामनाएँ पूर्ण होंगी। आपको समाज में पद प्रतिष्ठा मिलेगी। धन का खर्च खुशियों पर होगा। आज आप जोश और हिम्मत से कुछ असाधारण कार्यों में हाथ डालेंगे। छोटी मोटी यात्राएँ संभव हैं। आपके स्वास्थ्य के प्रति आपको सावधान रहना होगा और बेकार की योजना न बनाएँ, वाहन इत्यादि पर फालतू की चीज़ों पर पैसा खर्च ना करें, नहीं तो वाद विवाद होगा, पैसों की कमी होगी, तनाव होगा। अपने आत्मबल को बनाए रखें। जॉब में पदोन्नति होगी, व्यवसाय में लाभ होगा और संतान से सुख मिलने वाला है। संतान के घर में सुख होगा। आज आप किसी गरीब व्यक्ति को कुछ भोजन वगैरह करा दे तो बढ़िया रहेगा। आज जिनकी भी दमा से संबंधित बीमारी है वो लोग सावधान रहें। वृश्चिक राशि। आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से आपको समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को निश्चित रूप से अनेक लाभ होंगे। शेयर मार्केट में लाभ कमा सकते हैं। आप आत्मनिर्भर होंगे। कुल मिलाकर दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ कर लिए जाएं तो बेहतर रहेगा। राजनीति में मनचाही सफलता मिल सकती है। शिक्षा से जुड़े लोगों के लिए अच्छा रहेगा। IT field में या बैंकिंग फील्ड में आपको उद्देश्य की पूर्ति होगी। परिश्रम करने से आत्मबल बढ़ेगा और दिन बेहतर बीतेगा। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। धनुराशि, आपका व्यय बढ़ेगा, आपकी आय से अधिक खर्चा होगा। व्यर्थ के धन खर्च से बचिएगा। छोटे भाई बहन आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। जीवन साथी से संबंधों में कड़वाहट आ सकती है। व्यर्थ के वाद विवाद से बचिए। घर का वातावरण प्रभावित होगा। अपने स्वास्थ्य पर खर्चा आपको करना पड़ सकता है। राजनीति में सफलता मिलेगी। आज आप के लिए बेहतर दिन है। आप अपने सभी जरूरी कामों को निपटा लें। आज आपके लिए दिन शुभ रहेगा। दाम्पत्य जीवन सुखी रहेगा। भगवान हरि की कृपा बनी हुई है। मकर राशि, आपका खर्चा भी होगा, आमदनी भी होगी और आप व्यापार भी अच्छी तरीके से कर पाएंगे। प्रेम संबंध में सुधार होगा। लंबी यात्राएं रद्द होंगी। आपके जो दोस्त यार हैं वो आपकी मदद कर सकते हैं। कोई घर वगैरह खरीदने की योजना बना रहे हैं तो इसे स्थगित कर दें। किसी धार्मिक गुरु का आशीर्वाद आपको मिल सकता है। व्यवसाय में उन्नति होगी। लव लाइफ अच्छी रहेगी। नीला तथा हरा रंग आज आपके लिए लाभदायक रहेगा। धार्मिक यात्रा हो सकती है। हनुमान चालीसा पढ़ते रहिए। कुंभ राशि।
आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, महत्वपूर्ण लोगों का साथ मिलेगा, अपनी माता जी की सेहत का पूरा ध्यान रखिएगा, बच्चे पढ़ाई लिखाई में एकाग्रचित नहीं होंगे, जीवन साथी की तरक्की या जीवन साथी को Promotion से आपको लाभ मिलने वाला है, दिल खुश हो जाएगा, आपकी पत्नी को भी अच्छा लाभ होगा, राजनीतिक सफलता मिलेगी, राजनीतिक सफलता के साथ साथ नाम भी होगा, लव लाइफ भी अच्छी रहेगी और स्वास्थ्य मध्यम है, हनुमान जी सब भला करेंगे। और मीन राशि। दिन शुभ है, आप अपनी उम्मीद से अधिक धन कमाएँगे, भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा, जीवन साथी से प्यार से बात करें, संतान की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होगा, स्वास्थ्य सामान्य लेकिन कुछ मानसिक परेशानियाँ बनी रहेंगी, धन के आगमन की व्यवस्था बनी हुई है, पैसा कहीं ना कहीं से आता जाएगा, पिता का आशीर्वाद और गुरु का आशीर्वाद और ईश्वर का आशीर्वाद आपको जॉब में सफलता दिला देंगे, नई जॉब दिलवा देंगे। भगवान विष्णु का ध्यान करें, पीला और सफ़ेद रंग आज आपके लिए शुभ रहेगा, संतान के साथ आज वक्त बिताने का अच्छा मौका मिलेगा, बहुत ही बढ़िया दिन है। हनुमान जी की उपासना करिए और शिव जी की उपासना करिए, सभी कष्ट मिटते चले जाएँगे। गणेश जी को प्रसन्न करने का महा उपाय, गणेश जी को प्रसन्न करने का महा उपाय क्या है? ना पैसा लगे ना कुछ और लगे, आप गणेश जी को दूर्वा, जो दूर्वा घास होती है वो आपके घर के आसपास पार्क वगैरह में लगी होती है, वहाँ से तोड़ लें, उसको अच्छे से साफ कर लें, धो लें और गणेश जी को चढ़ाएँ और अपनी मनोकामना बता दें। और फिर देखिए दूर्वा घास किस प्रकार की होती है, देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रही है, दूर्वा घास इस प्रकार की होती है, इसको तोड़कर गणेश जी के चरणों में चढ़ा दें और फिर देखिए गणेश जी आपकी मनोकामनाएँ जल्द पूर्ण करेंगे और आपकी सभी बातों को जल्द सुनेंगे। अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, कोई समस्या है, कोई परेशानी है, तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। हरिओम, नमस्कार।